नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। ममता बनर्जी के मंत्री अखिल गिरी ने राष्ट्रपति पर की अभद्र टिप्पणी, विवादित बयान के खिलाफ लोगों का फूटा गुस्सा, जमकर हुआ विरोध प्रदर्शन, बीजेपी ने की गिरफ्तारी की मांग। सुकेश चंद्रशेखर का सीएम केजरीवाल पर एक और नया लेटर बम, polygraph test की दी चुनौती, साथ ही किए कई बड़े-बड़े और चौंकाने वाले खुलासे। महाराष्ट्र में Marathi film Har Har Mahadev को लेकर बवाल जारी, हिंसा के आरोप में गिरफ्तार NCP नेता Jitendra Awhad को 14 दिन की न्यायिक हिरासत। Mumbai airport पर कस्टम विभाग ने की शाहरुख खान से लंबी पूछताछ, एयरपोर्ट पर रोके गए शाहरुख खान, भरना पड़ा पौने सात लाख रुपए का जुर्माना। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए वोटिंग हुई पूरी, शाम 5 बजे तक छियासठ फीसदी हुआ मतदान, 412 प्रत्याशियों की किस्मत ईवीएम में कैद, 8 दिसंबर को आएंगे नतीजे। आज की सबसे पहली खबर में बात राष्ट्रपति के अपमान पर छिड़े घमासान की। पश्चिम बंगाल के मंत्री टीएमसी नेता अखिल गिरी ने हमारे देश के राष्ट्रपति महामहिम को अपमानित किया है। अखिल गिरी नंदीग्राम में एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने राष्ट्रपति को लेकर अपमानजनक टिप्पणी कर दी। उन्होंने कहा, हम किसी को उनकी शक्ल से नहीं आंकते, हम राष्ट्रपति के पद का सम्मान करते हैं, लेकिन हमारी राष्ट्रपति कैसे दिखती है। ममता के मंत्री अखिल गिरी के इस बयान को लेकर जमकर विरोध हो रहा है, गिरफ्तारी की मांग की जा रही है, पर ममता बनर्जी चुप्पी साधे बैठे तमाशा देख रही है। ममता के मंत्री के ये कैसे बोल हैं?
देखिए, सिर्फ ममता के मंत्री ने सिर्फ बयान ही नहीं दिया, ये नंदीग्राम में पंचायत चुनाव के दौरान कैंपेन के दौरान किया गया दिया गया ये बयान है। सामने और भी बहुत बड़े-बड़े लीडर्स थे, कुणाल घोष वहां मौजूद थे, सारे लोग हंस रहे थे। आप एक ऐसी पार्टी से आते हैं जो एक महिला नेतृत्व करती है और आपके जहन में इस तरह की गंदगी भरी हो कि आप मखौल उड़ाएं। राष्ट्रपति अगर नहीं भी होती, आप किसी साधारण महिला का भी अपमान इस तरीके से नहीं कर सकते। और आपने तो एक राष्ट्रपति के ऊपर इस तरह का सवाल खड़े कर दिया आपने।
क्या उनके संघर्ष के सामने ये गिरी साहब लिलीपुट भी नहीं है? और इन लोगों का आप ये देखिए, ये पहली बार नहीं हुआ है। कांग्रेस पार्टी के लीडर अधीर रंजन चौधरी, उन्होंने भी अपमान किया। ये धीरे धीरे आदत बनती चली जा रही है। हिंदुस्तान में कानून इतना लुंज-पुंज है, कोई भी कुछ भी कह के निकल जाता है, कोई प्रावधान ही नहीं है कि उन्हें सजा दी जाए। ये एक गलत ट्रेंड, एक गलत चीज इस देश के अंदर हो रहा है और ममता बनर्जी को इस व्यक्ति को न सिर्फ सैक करने की आवश्यकता है, बल्कि इस व्यक्ति की गिरफ्तारी होनी चाहिए।
तो ममता बनर्जी चुप क्यों हैं? क्या टीएमसी की पार्टी आदिवासी विरोधी पार्टी है?
देखिए, ममता बनर्जी तो न अपनी पार्टी को बचा सकती है, न तो वो अपने आप को प्रो आदिवासी कह सकती है। उनकी चुप्पी उनके लिए बहुत ही खतरनाक साबित होगी।
जी, आज की दूसरी खबर में बात सुकेश चंद्रशेखर के एक और नए लेटर बम की, जिसमें काफी चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। सुकेश चंद्रशेखर के इस नए लेटर में arvind kejriwal के काले कारनामे एक बार फिर उजागर हुए हैं। सुकेश चंद्रशेखर ने दावा किया है कि पीआर एजेंट के जरिए अखबारों में दिल्ली के सरकारी स्कूलों के प्रमोशन के लिए पैसे देकर पेड न्यूज छपवाई गई। साथ ही कहा, polygraph test की बात भी कही ताकि arvind kejriwal सत्येंद्र जैन का सच देश के आगे उजागर हो सके। एक और लेटर बम, क्या कुछ खुलासे?
देखिए, रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। अब ये बताया जा रहा है कि केजरीवाल ने सुकेश चंद्रशेखर को कहा कि पूरी दुनिया में हमें नेम एंड फेम चाहिए। उसने कहा हमारे दोस्त हैं कुछ अमेरिका में, पीआर का काम करते हैं, पीआर एजेंट्स, उनको बुलाया जाए। अब उनको बुलाया जाता है कहाँ से? तो लॉस एंजलिस से वो दिल्ली आते हैं। गुड़गांव के एक होटल में वहाँ सत्येंद्र जैन से मुलाकात होती है। साढ़े आठ लाख यूएस डॉलर, मतलब आप समझिए छह करोड़ चौरासी लाख रुपए उन दोनों एजेंट्स को दिए जाते हैं ताकि अमेरिका में बड़े-बड़े पब्लिकेशन में झूठ झूठ के आर्टिकल जो है केजरीवाल की तारीफ में वो छपे। तो ये तो बीमारी केजरीवाल की है। कई सारे आरोप सुकेश चंद्रशेखर ने लगाए हैं कि किस तरह से केजरीवाल ने उससे 50 करोड़ रुपए घूस लिए, किस तरीके से प्रोटेक्शन मनी के रूप में वो 10 करोड़ रुपए ऑलरेडी दे चुका है सत्येंद्र जैन और जेलर को। तो कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं, लेकिन जवाब केजरीवाल की तरफ से नहीं आ रहा। वो बहानेबाजी कर रहे हैं।
सबसे मार्क करने वाली बात क्या है, सुकेश चंद्रशेखर जो कोई भी आरोप लगा रहा है वो वेरीफाइबल है, इसको वेरीफाई किया जा सकता है। जैसे वो बता रहा है कि लॉस एंजलिस से दो PR agent Mark and Veronica नाम के दो लोग आए, तो वीज़ा भी होगा। वो गुड़गांव के होटल में रुके, तो कहाँ रुके वो होटल का नाम भी बता रहा है, किसने पे किया, कहाँ क्या किया, सत्येंद्र जैन वहाँ गए, सीसीटीवी का फुटेज होगा। जितने भी अब तक उसने आरोप लगाए हैं कि जो 10 करोड़ रुपए हमने प्रोटेक्शन मनी के रूप में दिए, तो मॉडल टाउन के एक पेट्रोल पंप में ये गाड़ी नंबर आती थी और उसे हम डिलीवर किया करते थे। 50 करोड़ रुपए जो उसने केजरीवाल को दिए, वो कोई चतुर्वेदी नाम का व्यक्ति है जो बैंगलोर में उससे पैसा लिया और कोलकाता के वो जो हवाला ऑपरेटर्स जो होते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग का जो धंधा करते हैं शेल कंपनियों के द्वारा, वो उसके लिए काम करता है। तो ये सारी बातें सबूत के साथ और वेरीफाइबल आरोप लगा रहा है। एलजी साहब को इमीडिएटली इन तमाम आरोपों के ऊपर जांच बिठानी चाहिए और अगर ये कट्टर ईमानदार केजरीवाल की संलिप्तता इस तरह के कुकर्मों में है तो फिर इनके लिए भी तिहाड़ का फाटक खोल देना चाहिए।
सुकेश चंद्रशेखर कह रहे हैं सबूत है, तभी डर से चुप है क्या arvind kejriwal?
देखिए, वो तो कह रहा है कि भाई हम लाई डिटेक्टिंग टेस्ट के लिए तैयार हैं, हम नार्को एनालिसिस के लिए तैयार हैं। क्या केजरीवाल और सत्येंद्र जैन तैयार हैं? अगर ये तैयार नहीं है, इसका मतलब है कि ये गुनहगार हैं।
बिल्कुल। तीसरी खबर में बात Marathi film Har Har Mahadev की, जिस पर जमकर बवाल मचा है। आरोप लगा है कि फिल्म में कुछ तथ्यों को गलत तरीके से दिखाया गया है, जिसको लेकर NCP लगातार फिल्म में दिखाए जाने वाले गलत तथ्यों पर विरोध प्रदर्शन कर रही है। लोगों को भी हॉल में फिल्म देखने से रोका जा रहा है। इसी मसले को लेकर गिरफ्तार किए गए NCP नेता Jitendra Awhad को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। NCP की ही तरफ से क्यों इस फिल्म को लेकर बवाल हो रहा है?
देखिए, अचानक से चुनाव जब आता है तो NCP वालों को हिंदू प्रतीक चिन्हों में जो है इंटरेस्ट जग जाता है। सवाल दूसरा है, ये अघाड़ी में मंत्री थे भाई साहब, हालांकि इनको बेल मिल गई है, लेकिन आप इस तरह से उद्दंडता करेंगे, आप मिनिस्टर है कि क्या है? और ये किस तरह का पॉलिटिकल कल्चर है अघाड़ी सरकार के अंदर? एक जाता है तो एक निकलता है, एक निकलता है दूसरा चला आता है। संजय राउत निकले, अगले दिन ये अंदर पहुंच गए। मतलब आप ये समझिए नेताओं की मानसिकता क्या है। भाई कोई फिल्म चल रही है, विरोध करना है विरोध कीजिए, आप वहां घुस करके गुंडों की भांति दर्शकों को आप पिटाई शुरू कर देंगे, ये कौन सा तरीका है?
और आपको राजनीति करनी है, अभी वहां पे बीएमसी का चुनाव होने वाला है तो आपको मराठी वोट चाहिए, तो आप अचानक से ये सारे हथगंडे अपना रहे हो। राम मंदिर के नाम पे ही अवार्ड साहब को जो है मुंह में दही जम गई थी, तब मुंह से आवाज नहीं निकलेगा। तो ये इस तरह की राजनीति जिसमें आम जनता के ऊपर अत्याचार हो, वो किसी भी पार्टी के द्वारा की जाए, वो निंदा के लायक है।
शांतिपूर्वक भी विरोध प्रदर्शन कर सकते थे।
बिल्कुल हो सकता है, लेकिन उनको सबको तो हेकड़ी दिखानी है अपनी। अच्छा हुआ न्यायिक हिरासत में गए, हालांकि देश में तो कानून भी तो लुंज पुंज है कि आप गलती भी कीजिए, आप अंदर भी जाइए, फिर बेल भी तुरंत आपको मिल जाता है। बेल अधिकार है तो अधिकार है तो है।
बिल्कुल। अब बात बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान की, जिसे मुंबई एयरपोर्ट पर ही रोक लिया गया। शाहरुख खान को मुंबई एयरपोर्ट पर रोककर उनसे लगभग एक घंटे तक पूछताछ की गई। दरअसल कस्टम ड्यूटी ना भरने को लेकर उनसे पूछताछ की गई है। कस्टम अधिकारियों को उनके पास से कुछ चीजें मिली जिसके लिए कस्टम ड्यूटी भरी गई थी, इसलिए शाहरुख खान पर करीब सात लाख रुपए की पेनल्टी भी लगाई गई। शाहरुख खान ये कैसी हरकत कर रहे हैं?
देखिए, शाहरुख खान गांधी परिवार के काफ़ी नज़दीकी लोगों में से है। आपको याद होगा जब आईपीएल की शुरुआत हुई थी कोलकाता नाइट राइडर्स में, जब मैच होता था तो पूरा गांधी परिवार, राहुल गांधी, तो प्रियंका वाड्रा, उनके पति, उनके बच्चे, सारे लोग शाहरुख खान के साथ यो यो करते थे। तो इनका दिमाग खराब हो गया कि देश में कोई कानून है नहीं। ये कभी नशे में स्टेडियम घुस जाते हैं, कभी कुछ कभी कुछ, इस तरह की हरकतें करना इनको इनकी आदत में शुमार हो गया। सरकार बदल गई है, आदत नहीं बदली। इनको लगा कि भाई हम तो शाहरुख खान है, हमारी टीम के साथ कोई भी क्या कर लेगा हमारा, तो सारे लोग सामान खरीद के लेके चलो। भाई विदेश से आप सामान लेकर के आ रहे हो, उसके बारे में एंट्री करोगे नहीं करोगे? घड़ी लेकर के आए भाई साहब, घड़ियों का जखीरा छह छह लाखों में कीमत जिसकी, तो इन लोगों को रोक लिया गया। रोक लिया गया तो खबर बन गई। अरे भाई कस्टम ड्यूटी दोगे नहीं तो तुमको रोका नहीं जाएगा। और ये मुझे तो अभी तक समझ भी नहीं आया कि अब तक उसने आकर के क्यों नहीं कहा भाई क्योंकि मैं मुसलमान हूं इसलिए मुझे तंग किया जा रहा है। अब तक ये डायलॉग आ जाना चाहिए था, लेकिन खैर अमित शाह और मोदी की सरकार की वजह से अब ये सब डायलॉग सुनने को मिलता नहीं है, अदरवाइज ये चिपका चुके होते अब तक ये डायलॉग। तो जो जो इलीगल सामान था उसका आकलन किया गया। कुछ सोलह लाख रुपए के आसपास की घड़ियां थी, छह नए नए डब्बे थे, तो उसका जो custom duty जो पड़ता है वो कहा गया कि भैया आप इसको पे कीजिए और जाइए। सिंपल स्टोरी थी। तो ये जो बॉलीवुड में लोगों का दिमाग खराब हुआ है, वो कानून जो एजेंसियां जो काम करती हैं उनको बहुत ही सतर्कता के साथ और बहुत ही इसको कह सकते हैं कि चपलता के साथ अलर्ट होकर के इन लोगों को भी बताना ज़रूरी है कि देश में कानून एग्जिस्ट करता है।
बिल्कुल। आखिरी खबर में बात हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव की। हिमाचल प्रदेश में आज वोट डाले गए। वोटिंग सुबह आठ बजे से शुरू हो गई थी, जो शाम पांच बजे तक चली। एक ही चरण में अड़सठ सीटों पर हुए चुनाव में इस बार चार सौ बारह प्रत्याशी मैदान में थे। सभी प्रत्याशियों की किस्मत ईवीएम में कैद हो चुकी है। वोट डालने को लेकर लोगों में काफी उत्साह नजर आया। हिमाचल प्रदेश में छियासठ फीसदी मतदान हुआ, जो पिछली बार चुनाव से काफी कम है। पिछली बार चुनाव से इस बार कम वोटिंग क्या इशारा कर रहा है?
देखिए, टोटल जो वोटिंग हुई है वो पाँच बजे तक छियासठ बताया गया था, लेकिन कुछ खबरें वो और भी डाटाज आते हैं तो 67 परसेंट के आसपास जो वोट बताया जा रहा है। पिछली बार 75.57 परसेंट वोट, मतलब 7-8 परसेंट कम वोट पड़ा है इस बार। और ये वोट कम पड़ने का मतलब ये है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए रास्ते खुल गए हैं। वैसे मैं लगातार शुरू से कहता आ रहा हूं कि कांग्रेस पार्टी की स्थिति मजबूत है, लेकिन अब ये तो 8 तारीख को मालूम चलेगा। लेकिन ये जो वोटों की संख्या कम हुई है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए खुशखबरी है और कांग्रेस पार्टी के लिए एक चिंता का विषय है।
बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए CAPITAL TV। हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और CAPITAL TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।